Hey guys, once again welcome you in today's video friends. My name is Akash. आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में एक ऐसे कॉलेज के बारे में जो कि एक छुपा हुआ हीरा है, जो कि बहुत सारे लोग जिसके बारे में अवेयरनेस नहीं रख पाते हैं और कई सारे जो टॉपर स्टूडेंट्स हैं वो भी इस कॉलेज के बारे में नहीं जानते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसे कॉलेज के बारे में। एंड दोस्तों जो भी पहली बार आए हो इस चैनल पे, नमस्ते to everyone and I make videos related to JEE mathematics, JEE main, JEE advance, web JEE, BITSAT, ऐसे एग्जाम्स को मैं कवर करता हूँ और अलग अलग कॉलेजेस जो कि इंडिया के अंदर हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज, आपका मोस्टली कॉलेज का मैं धीरे धीरे रिव्यू बना रहा हूँ। काफ़ी कॉलेज का ऑलरेडी आपको रिव्यू मिल जाएगा, आई बटन में आप जाके चेक कर सकते हो। और एक नया कोर्स मैंने स्टार्ट किया जिसमें मैं मैथ्स पढ़ा रहा हूँ अपने को, अपने चैनल पे, तो आप आगे इस चैनल पे मैथ्स भी सीख सकते हो, that is the crash course, correct. तो इस तरीके से है। बाकी हम स्टार्ट करते हैं आज जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं, that is एक छुपा रुस्तम जो है, it is a black horse among all the I I Ts, triple I Ts और आप बोल सकते हो एन आई टीज में एक, एक अच्छे लेवल का कॉलेज है। Even it is better than most of the I I Ts या काफ़ी आई आई टीज से भी अच्छा ऊपर आता है रैंकिंग वाइज अगर बात करोगे, और डेफिनेटली अगर PLACEMENT वाइज बात, बात करोगे, इस बात से ही आप उम्मीद लगा सकते हो that it is I I I T, it is Indian Institute, Institute of Information Technology, but it is private institute, correct. It is not in, uh, completely under the government institute जो बाकी ट्रिपल आई टी जैसे हैं, it is different triple I T, आप ऐसा बोल सकते हो। तो ये क्या है, ये इस साल का जो इसका एडमिशन प्रोसेस है वो थोड़ा सा चेंज है बाकी साल के कंपैरिजन में, कि Jee Mains के थ्रू तो लेंगे ही लेंगे। There are certain other criterias also जिसके थ्रू ये एडमिशन ले रहा है, तो हम लोग उन क्राइटेरियाज को कहीं ना कहीं इस वीडियो में कवर कर रहे होंगे, करेक्ट। तो एक एक करके स्टार्ट करते हैं। एडमिशन प्रोसेस कैसा है हमारा, इसकी बात करेंगे हम लोग, CAMPUS की बात करेंगे, फैकल्टीज की बात करेंगे और फैसिलिटीज की बात करेंगे। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे लास्ट में, like most of the important factor, that is R O I, return of investment. भैया कितना लगाएंगे कितना मिलेगा, उसकी बात करेंगे। एडमिशन प्रोसेस की अगर बात करें, मैंने आपको बताया एक Jee Mains तो है ही हमारा, पर Jee Mains में आपको अगर कंप्यूटर साइंस चाहिए तो you can like you have to get the rank under thousand, और अगर आपको ईसीई ब्रांच चाहिए तो तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार के अंदर आपकी रैंक आनी चाहिए। नेक्स्ट क्राइटेरिया है हमारा यूजी डबल ई का, जो इस साल आप दे सकते हो। Jee Mains जिन्होंने नहीं दिया है या Jee Mains जो नहीं लेना चाहते हैं, Jee Mains में इनकी रैंक खराब आई है, तो like this is also criteria जिसमें वो यूजी डबल ई के थ्रू दे सकते हैं। टेन परसेंट इंस्टीट्यूट की सीट है वो इसके लिए रिजर्व है, एस पी ई सी के लिए टेन परसेंट इसके लिए रिजर्व है। तो आपको अराउंड हंड्रेड सीट्स का आपको कोटा मिलेगा जो आप अलग से भर सकते हो, इन एग्जाम्स के थ्रू भी ले सकते हो। दो सौ सीट्स आपको लगभग टोटल मिल जाएंगी। इनका एग्जाम जो है, इन एग्जाम का जो लास्ट डेट था फॉर्म फिलअप करने का, that is seventh June है, कुछ एक्सटेंड कर दिया गया है, तो जिन्होंने भी नहीं भरा है वो भर सकते हैं, करेक्ट। और जिन्होंने भर दिया है वो तैयारी फटाफट से करना स्टार्ट करें, करेक्ट। और एस पी ई सी क्या है, एस पी ई सी उन लोगों के लिए है, ये उन तर-, दो तरीके के लोगों के लिए है जो सी बी एस ई उड़ान स्कीम में लाई करती हैं, जो गर्ल्स होती हैं जो सी बी एस ई, उड़ान स्कीम उन्होंने लॉन्च करी है केवी वालों के लिए, तो वो या तो C B S E Udaan scheme वाले ले सकते हैं या जे एन वी वाले, जवाहर नवोदय विद्यालय में जो पढ़ाई करते हैं वो एस पी सी स्कीम के थ्रू आ सकते हैं। बाकी यू जी डबल ई पूरे इंडिया के लोग भर सकते हैं, करेक्ट। नेक्स्ट है हमारा ओलंपियाड, या आपने के वी पी आई या इनमो किसी को भी इंडिया इंटरनेशनल मैथमेटिक्स ओलंपियाड, इन तीनों में से किसी भी एग्जाम्स को अगर आपने क्वालिफाई किया होगा तो आप इस कॉलेज में जा सकते हो तुरंत तुरंत। लास्ट डेट मैंने आपको बताई सेवन जून है, तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Each and everything related to this exam is available on the website. जो भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बता रहा हूँ मैं आपको, मोस्ट ऑफ द जो चीज़ें हैं वो वेबसाइट से ली हुई हैं। बाकी चीज़ें यहाँ पे अदर अदर लाइक अलग अलग जगह पे जो रिव्यूज़ होते हैं स्टूडेंट्स के जो रिव्यूज़ हैं वहाँ से उठाई गई हैं, बट आपको काफ़ी चीज़ें वेबसाइट पे ईजिली मिल जाएंगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं CAMPUS. CAMPUS का लोकेशन आप देख सकते हो तो like it is in Hyderabad, like Hyderabad के मेन सिटी एरिया में ही लाई करता है हमारा ये CAMPUS. और CAMPUS के बारे में डिटेल में बात करेंगे। पहले हम एकेडमिक्स, दो तरीके के प्रोग्राम है जो यूजी डबल ई के अंदर आते हैं, जिस पे हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं। मेनली यूजी डबल ई के अंदर जो आपको मिलेगा कोर्स वो बीटेक कंप्यूटर साइंस और ईसी। अगर फोर ईयर प्रोग्राम आपको लेना है तो फोर ईयर प्रोग्राम आपको मिलेगा Jee Mains के एग्जाम के थ्रू, करेक्ट। बाकी जो आप मैंने यूजी डबल ई बताया आपको उसके थ्रू आपको मिलेंगे डुअल डिग्री प्रोग्राम्स में एंट्री। यहाँ पे डुअल डिग्री प्रोग्राम को हम लोग बोलते हैं मास्टर इन साइंस या master in science in research आप बोलोगे तो ये जो ई सी ई आर है मतलब electronics and communication with research और computer science with research, correct. And then ये नेक्स्ट है हम लोग का ये C S N S R, correct, और सी एस एल आर तो एक लिंग्विस्टिक का हो गया एक हम लोग का, और इस तरीके से सी एस सी की एक और हम लोग की रिसर्च वाली ब्रांच यहाँ पे डाली गई है जो एक्सटेंडेड वर्जन है, जिसमें आपको कंप्यूटर साइंस की बीटेक वाली डिग्री मिलेगी और रिसर्च की डिग्री अपने स्पेशलाइज्ड आपको, जैसे इसमें लिंग्विस्टिक का है तो आपको स्पेशलाइज्ड आपने जिसमें लेनी होगी वो आपको मिलेगी, करेक्ट। तो ये five year dual degree programme है through U G double E exam, correct. Next हम लोग बात करते हैं फैकल्टीज़ की। तो यार आप वेबसाइट पे जाके फैकल्टीज़ के बारे में चेक कर सकते हो, मैं आपको दिखा भी देता हूँ कैसे चेक करना है। आप वेबसाइट खोलोगे and this is the interface जो आपको दिखेगा हम लोग का, international institute of information technology Hyderabad, correct. यहाँ पे पूरा इसके बारे में दिया हुआ है। और आप अगर कम्युनिटी में जाओगे तो फैकल्टी के बारे में आप जज करोगे तो most of the faculties are either PhD holders और आप बोल सकते हो टू बी पीएचडी होल्डर्स, तो आपको सारे लाइक 99% पीएचडी होल्डर्स हैं। और ऐसे भी फैकल्टीज यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं जो अलग अलग कंपनीज, जो हमारी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं और काफ़ी एम एन सीज़ के ये बोर्ड में भी ऑलरेडी रह चुके हैं कई सालों तक और एक्सपीरियंस भी कई ज़्यादा ईयर्स का है। तो आप एक अच्छा एक वेल टू डू आप ले सकते हो जो आपको एक टॉप आईआईटी में दिखेगा तो आपको सेम फैकल्टी का लेवल यहाँ पे भी आपको दिखेगा। तो इस तरीके से आप किसी भी प्रोफेसर के बारे में पढ़ोगे तो each and every one is doing something in their area जो कि आप फिनोमिनल बोल सकते हो, जो कि एक बड़ा कंट्रीब्यूशन बोल सकते हो इस एरिया के अंदर है। तो फैकल्टी डेफिनेटली बहुत ही ज़बरदस्त है और आप हर एक किसी के बारे में आप वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हो, करेक्ट। तो आई आई होप कि ये चीज़ तुम्हें समझ में आ गई है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं फैकल्टीज के बाद PLACEMENTS की जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो PLACEMENTS की अगर हम लोग बात करें तो PLACEMENTS कितने का मिलना है, करेक्ट। ये सारी कंपनीज हैं जो कि आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगी। सॉफ्टवेयर कंपनीज, ऐसे ही हार्डवेयर कंपनीज हैं, ऐसे बायो इन्फॉर्मेशन, बायो इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड कंपनीज हैं, एंड then structural design से रिलेटेड है। तो आप सोच सकते हो कि यार इतनी कंपनी अगर किसी कॉलेज में विजिट कर रही हैं तो PLACEMENT का लेवल क्या रहता होगा, करेक्ट। तो एक मैं छोटा सा आपको उसका झांकी दिखाने वाला हूँ, करेक्ट। वो क्या है, वो है PLACEMENT स्टैट्स, ये भी आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा, करेक्ट। इस PLACEMENT स्टेट स्टैट में आप ये देख सकते हो कि जो स्टूडेंट काउंट है जितना बैठता है उतना तो प्लेस हो ही जाता है, हर एक साल का रिकॉर्ड यही रहा हुआ है। जितने लोग यहाँ पे दिख रहा है आपको थोड़े से कम, जैसे इस वाले ईयर में 18 से 19 में यहाँ पे क्या है, जितने लोग बैठे थे उससे थोड़े से कम प्लेस हुए हैं। ये बाकी लोग वो होंगे जो कि कोर्स में या तो फेल कर गए होंगे या तो उन्होंने रजिस्टर ही नहीं किया होगा PLACEMENT के लिए, मतलब either they are opting for higher studies just like या रिसर्च करने के लिए जा रहे हैं, या वो आई ए एस या इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स वगैरह दे रहे हैं जाके, तो they are not interested in placements at all, जैसे आई आई टीज़ में होता है, करेक्ट, कि यार जो भी बंदे प्लेस्ड होते हैं ऑलमोस्ट सारे बंदे प्लेस्ड हो जाते हैं, जो ऊपर की टॉप टॉप ब्रांचेस हैं उसमें सब में PLACEMENT 100% रहता ही है। और इवन कई सारे बच्चे ऐसे रहते हैं जिनका दो दो जॉब लगा होता है एक ही उसमें रहते हुए, तो ये चीज़ आपको यहाँ से देखने को मिलने वाली है। Then हम लोग का लास्ट में पैकेज है, यहाँ पे पैकेज आप देख सकते हो, तो हाईएस्ट इतना है, एवरेज हम लोग का इतना है और लोवेस्ट सैलरी भी लिखी हुई। तो हम लोवेस्ट की बात करते हैं, हम हाईएस्ट की बात नहीं करेंगे। तो लोवेस्ट भी आप देखोगे तो 13 से 14 लाख रुपए ये लिखा हुआ है यहाँ पे। मैं डिटेल में मैंने कि स्टूडेंट इतने रजिस्टर किए थे, इतने प्लेस हो गए, करेक्ट, हाईएस्ट सैलरी इतना था और ये हमारा एवरेज सैलरी था, ये हमारा लोवेस्ट सैलरी था और स्टूडेंट प्लेस परसेंटेज 100% है, करेक्ट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सब चीज़ें डिटेल में दी हुई हैं, करेक्ट। और ये बीटेक का है, आप जिस ब्रांच में जाने वाले हो या आप जिसके लिए अप्लाई कर रहे हो यूजी डबल ई के लिए, तो उसमें अगर आप देखोगे तो कंप्यूटर साइंस हम लोग का डुअल डिग्री प्रोग्राम जो है सी एस डी जिसको लिखा हुआ है यहाँ पे कि 85 लाख रुपीज़, 80 लाख पर एनम, 85 लाख रुपए एक साल के हमें मिलेंगे, करेक्ट, हाईएस्ट सैलरी के रूप में जिसने भी ये अचीव करी होगी। तो वी कैन ऑल्सो एस्पायर कि यार ऐसा PLACEMENT होता है, एटलीस्ट कॉलेज हमें अपॉर्चुनिटी देता है टॉप कंपनीज जो कि एप्पल जैसी कंपनी जो कि इंडिया में बहुत ही कम चुनिंदा आई आई टीज़ में आती है। सबसे पहले जब इंडिया में एप्पल ने रिक्रूटमेंट करना स्टार्ट किया टेक्नोलॉजिकल फील्ड में, तो वो पहला कॉलेज IIIT HYDERABAD था जहाँ से उसने रिक्रूटमेंट करना स्टार्ट किया था। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि यार कॉलेज का लेवल एक अलग ही लेवल है, करेक्ट। तो वही वाली बात है। तो एवरेज सैलरी यहाँ पे इतना है 27 लाख रुपीज़ एंड 12 लाख रुपए लोवेस्ट सैलरी है। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि लाइक ये सारे फिगर्स हैं, करेक्ट। तो I hope कि ये चीज़ आपके लिए इक्वली एक आइडिया आपको मिल रहा है एक कि यार अच्छा कॉलेज है और हमारा कहीं ना कहीं करियर जो है उसको एक टेक ऑफ जो है उसको एक अच्छे लेवल का मिल सकता है इफ अगर हम लोग इस कॉलेज में पहुंच गए तो, करेक्ट। तो यार ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, I hope कि यार ये वीडियो तुम्हें काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके बताना, करेक्ट। और बाकी अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए इस एग्जाम से रिलेटेड, एग्जाम की प्रिपरेशन से रिलेटेड, मैथ्स से रिलेटेड, मैथ्स और फिजिक्स का काफ़ी बड़ा पोर्शन आता है इनके एग्जाम्स में। दो तरीके के एग्जाम होते हैं, एक तो सब्जेक्ट प्रोफिशिएंसी टेस्ट ये लोग टेस्ट करते हैं, सर्प जिसका नाम है, और एक है REAP, correct. REAP is for.
REAP is for SERP तो मैंने बताया सब सब्जेक्ट प्रोफिशिएंसी टेस्ट है और रीप हम लोग का रिसर्च के लिए दो पेपर हम लोग के होते हैं, करेक्ट। तो आप दो पेपर को आप जब दोगे जाके तो कहीं ना कहीं मैथ्स और फिजिक्स का पोर्शन ज़्यादा रहता है। जिनकी केमिस्ट्री वीक है तो वो उनके लिए like it is a boon कि यहाँ पे केमिस्ट्री का वेटेज कम रहता है। Only they emphasize on physical chemistry कि आपका फिजिकल केमिस्ट्री अगर और थोड़ा बहुत भी ठीक है तो आप बहुत अच्छा कर सकते हो। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट मैंने देखे हैं जिनका केमिस्ट्री बिल्कुल ही गोल रहता है, करेक्ट, और उनको ये एग्ज़ाम ज़रूर भरना चाहिए क्योंकि यहाँ पे मैथ्स और फिजिक्स का वेटेज ज़्यादा रहता है। तो this is a one of that those exams जो हमें एटलीस्ट हमें देखना चाहिए कि हम ये भी भर सकते हैं, करेक्ट। बाकी I hope कि यार I made all the things clear. Fees की अगर बात करें तो हमारा तीन लाख रुपए एक साल का है। हॉस्टल फीस हमारी छः हज़ार रुपये लगभग पर मंथ है। तो आप इतनी फ़ीस आज के टाइम में हम आई आई टीज़ की भी देखेंगे तो आई आई टीज़ की फ़ीस भी लगभग ढाई लाख के अप्रॉक्स पड़ जाती है एक साल की, तो फीस भी उन्हीं के आसपास ही एग्जिस्ट करती है, बिट्स के आसपास। तो थोड़ी सी अपर एंड है, बट एटलीस्ट हमें एस्पायर करना चाहिए और बहुत अच्छा कॉलेज है तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, जो इन्वेस्टमेंट जिसको बोलते हैं, आर ओ आई जिसको बोलते हैं, तो वो बहुत गजब हमारा रहेगा इस कॉलेज का अगर हमें कॉलेज मिल जाता है तो। ओके, तो I hope कि यार तुम्हें वीडियो समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। इसी तरीके के वीडियोस को रेगुलर पाने के लिए देखते रहना हमारा चैनल और सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन दबा लेना। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सर हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आता जब आप वीडियो डालते हो, तो यार उसके लिए आपको बेल नोटिफिकेशन ऑन करना पड़ेगा और वहाँ पे ऑल में दबाना पड़ेगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले वो आपको दिखाई दे। ओके, तो मिलते हैं हम लोग यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye everyone and wish you all the very best. अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, अच्छा लगा वो वीडियो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, bye everyone and wish you all the very best, tata and bye.